नमस्कार दोस्तों मैं हूँ प्रदीप गोस्वामी आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पूत्र प्रदान करने वाला चमतकारिक दिब्योस्दी स्वेत कंटकारी का चमतकारिक प्रयोग कंटकारी एक सरोसुलब औसधी पोधा है जो प्राया नीले फूलो वाली सभी इस्थानों पर प्रयाप्त मातरा में पाई जाती है परन्तु स्वेत कंटकारी बहुत ही दूरलभ और चमतकारिक औसधी है जो सौभाग से ही प्राप्त होती है इसे स्वेत चंद्रपुस्पा, दूरलभा, चंद्रहासा, गर्भदा, लक्षमडा, सफेद कटेरी, रिंगडी इत्यादी नामों से भी जाना जाता है इस दिब्योस्धी की सबसे बड़ी विशेस्ता यह है कि यह लक्षमडा नाम की दिब्योस्धी के समान गर्भ कारेडी तथा पुत्र परदान करने वाली ओस्धी है इसी कारण इसे भी लक्षमडा कहा जाता है यह औसधी इस्तरियों के लिए अमरित के समान है जिस इस्तरी का बार बार गर्भ पात हो जाता हो या जिसके बच्चे पैदा होते ही मर जाते हों उसे स्वेत कटेरी का जड़ तथा छोटी पीपल भैस के दूद के साथ पीस कर पिलाने से गर्भ सुरक्षित रहता है और स् इस्तरी बांज हो या जिसके गर्भ से पुत्री पैदा हो रही हो तो उसे स्वेत कंटकारी की जड़ तथा सिलिंगी के बीजों को गाय के दूद के साथ पीस कर सेवन कराने से निश्चय ही पुत्र की प्राप्ती होती है